नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है वो है कि हम एक ब्लूटूथ मॉड्यूल से हम जब तीन बोर्ड चलाएंगे, ये हमारे बोर्ड हैं इकतीस दस पंद्रह प्लस पंद्रह वाट, यानी कि अब हम इसमें छः स्पीकर चलाएंगे तो यहाँ पर पंद्रह प्लस पंद्रह, पंद्रह प्लस पंद्रह और पंद्रह प्लस पंद्रह। तो यानी कि जब हम एक पावर amplifier बनाते हैं तो उसके लिए हमें सबसे ज़्यादा जो इसमें ज़रूरत पड़ेगी वो किस चीज़ की पड़ेगी। अब हम एक ही मॉड्यूल से तीन बोर्ड को चलाएंगे तो यहाँ पर बहुत भाई का क्वेश्चन ये होगा कि सर इन तीन बोर्ड को जब अब जब ये ब्लूटूथ किट ऑडियो इनपुट देगा तो इसका साउंड कम हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए साउंड तो कम होगा लेकिन इतना भी कम नहीं होगा कि ये हमारे बोर्डों को ना चला पाए। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इन तीन बोर्डों को एक साथ कनेक्ट करूँगा और यहाँ पर हम छः स्पीकर लगाएंगे और इसका साउंड भी टेस्ट करेंगे किस तरीके से इसका जो साउंड है वो हमें मिलता है। अब यहाँ पर जब एक पावर amplifier आप बनाना चाहते हैं जिसमें आप बहुत सारे तीन या चार बोर्ड चलाते हैं तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत होती है वो होती है इनकी पावर सप्लाई की। यानी कि जो हमारा पावर सप्लाई है ये बारह वोल्ट दस एम्पियर का है। अगर आप ये तीन बोर्ड चलाना चाहते हैं तो आपको कम से कम यहाँ पर पाँच एम्पियर की सप्लाई चाहिए, यानी कि बारह वोल्ट पाँच एम्पियर की सप्लाई आप इनको कनेक्ट करना होगा। अब यहाँ पर मैं आपको इसको किस तरीके से कनेक्ट करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करते हैं, जो इसके स्पीकर वायर हैं, स्पीकर वायर निकाल लेते हैं और स्पीकर कनेक्ट करेंगे हम ये वाला तीन इंची का। तो ये वाला हमारा फोर ओम टेन वाट है और यहाँ पर जो है जो मैं और सारे स्पीकर कनेक्ट करूँगा तो वो ये हमारे स्पीकर है, ये देखिए। तो ये भी ये हमारे पास है एट ओम टेन वाट, यानी कि हम इस तरीके के तीन तीन इंची के स्पीकर इसमें कनेक्ट करेंगे और इसका साउंड सुनेंगे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले इसके कनेक्शन कर लेते हैं। तो कनेक्शन के लिए हमें सिंपली क्या करना होगा, सबसे पहले यहाँ पर जो है हमें स्पीकर के वायर लगाने होंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने बोर्ड को किस तरीके से कनेक्ट किया है। यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से जो इनपुट सप्लाई है हमारी, यहाँ पर मैंने ये देखिए ये जो हमारी यहाँ पर ये वाली क्लैंप है ये लगा दी है मैंने, यहाँ पर जो हमारी टीन वायर है। अब इसको हम कैसे कनेक्ट करेंगे कि यहाँ पर जो है प्लस में प्लस और माइनस में माइनस इस तरीके से चला जाएगा, यानी कि तीनों की जो इनपुट सप्लाई है वो और बारह वोल्ट की जो सप्लाई है वो वो देखो इस तरीके से कनेक्ट हो जाएगा और स्पीकर वायर हमारे सबके अलग अलग हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैं पहले क्या करता हूँ, पहले हम स्पीकर जो वायर है इसकी वो हम इसकी सोल्डिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हमने स्पीकर वायर को कनेक्ट कर लिया तीनों के अंदर। अब एक चीज़ हमेशा याद रखिए कि जब आप तीन से चार बोर्ड किसी भी बोर्ड का पावर amplifier बनाना चाहते हैं तो वहाँ पर आपको क्या करना होगा, प्लस माइनस आपको हमेशा देख के लगाना है, क्योंकि अगर आपका प्लस माइनस उल्टा हो गया तो वहाँ पर पाँच से छः स्पीकर चलेंगे तो वहाँ पर आपको साउंड क्वालिटी वो नहीं मिलेगी जो आपको साउंड क्वालिटी चाहिए।
अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, जो छः के छः स्पीकर है वो इसके अंदर जो है कनेक्ट करेंगे। उससे पहले हम इन बोर्डों को अब कनेक्ट कर लेते हैं। तो देखिए जो हमारा पावर सप्लाई है और जो हमारा इनपुट है, हम तीनों को जो है बराबर कर देते हैं। पहले पहले मैं यहाँ पर सोल्डिंग करके तीनों को एक साथ पैरेलल में कनेक्ट कर देता हूँ। तो देखिए हमने इसके अंदर इस तरीके से ये टीन वायर लगाई है जो हमारी सिर्फ इनपुट और पावर सप्लाई कनेक्ट हो। तो मैं यहाँ सोल्डिंग कर लेता हूँ सही से और तीनों को ही हम इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे। जो हमारी जो इनपुट है अब एक में जाएगी तो इसमें भी जाएगी और इसी तरीके से पावर सप्लाई भी हमने ऐसी ही कनेक्ट कर दी है। तो ये देख लीजिए सोल्डिंग हमारी कुछ इस तरीके से हो गई है। देखिए दो बोर्ड हमारे कनेक्ट हो गए। अब यहाँ पर जो है एक बोर्ड हम और कनेक्ट करेंगे। तो ये हमारा एक बोर्ड और कनेक्ट हो गया। देखिए अब इसकी भी हम सोल्डिंग कर लेते हैं। तो ये हमारे देखिए तीनों बोर्डों के इनपुट जो है अब देखिए सेम हो गए, ये देखिए। और यहाँ पर सप्लाई भी हम तीनों की एक ही कर देते हैं, क्योंकि सप्लाई भी हमें तीनों को एक ही देना होगा और जो हमारे इनपुट है वो भी हमें एक ही देना होगा। और जो स्पीकर है वो हमने सबके अलग अलग कर दिए। देखिए छः के छः स्पीकर अलग है। अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर हमें यहाँ पर 12 वोल्ट की सप्लाई लगानी होगी और यहाँ पर हमें इनपुट देना होगा, यानी कि ब्लूटूथ किट की जो इनपुट होती है वो हमें यहाँ लगानी है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ पर जो है हम यहाँ पर सोल्डिंग कर देते हैं अच्छी तरीके से, जो हमारी वायर है वो अच्छी तरीके से कनेक्ट हो जाए। तो यहाँ पर अब हम सबसे पहले जो है इसमें स्पीकर को कनेक्ट कर लेते हैं, जो हमारे छः स्पीकर हैं। तो मैं फटाफट स्पीकरों को निकाल लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों हमने देखिए छः के छः स्पीकर को कनेक्ट कर दिया है और मैं इनको कर देता हूँ सीधा इस तरीके से, जो आपको सारे स्पीकर एकदम राउंड के अंदर दिखाई दे। ये देखिए ये स्पीकर हो गए और यहाँ पर हमने प्लस माइनस सबके कॉमन लगाए हैं और यहाँ पर अब हम लगाएंगे ब्लूटूथ किट की वायरिंग। तो यहाँ पर एक चीज़ हमेशा याद रखें, अगर आप वॉल्यूम कंट्रोल लगाना चाहते हैं तो आप पहले ब्लूटूथ किट के जो कनेक्शन है वो वॉल्यूम कंट्रोल पे लगाएंगे और वॉल्यूम कंट्रोल से हमारे इनपुट सप्लाई पे आएंगे। तो ये हो गए हमारे ब्लूटूथ किट की वायरिंग। ये देखिए ये कनेक्ट हो गई। अब यहाँ पर हमें ब्लूटूथ किट को पाँच वोल्ट देनी है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, पाँच वोल्ट तो हमारे पास अभी फ़िलहाल नहीं है, तो हम थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट की बैटरी से ही इसको टेस्ट करेंगे। और यहाँ पर हम इसको पावर देंगे बोर्ड को बारह वोल्ट की, जो हमारे पास ये पावर सप्लाई है, तो ये दस एम्पियर की मेरे पास पावर सप्लाई है बारह वोल्ट, और इसके भी प्लस माइनस हम वैसे ही लगा देंगे, नेगेटिव और पॉजिटिव देख के। और देखिए दोस्तों ये वाला बोल्ट जो है, ये वाला जो हमारा बोर्ड है class d का, ये हमारा 24 वोल्ट तक पे चलता है तो यहाँ पर आप ट्रांसफार्मर की भी 12 वोल्ट की सप्लाई लगा सकते हैं, क्योंकि ट्रांसफार्मर जो है कैपेसिटर चार्ज होने के बाद 18 से 19 वोल्ट देता है तो वो आपका वो भी ट्रांसफार्मर यहाँ पर चल जाएगा। अब देखिए ये हमारा सब कुछ कनेक्ट हो गया है, ब्लूटूथ किट भी चालू हो गया है। अब हम इसको करते हैं ऑन। तो सबसे पहले हम इसको जो है यहाँ पर हम इसके अंदर लगाते हैं अपना जो पावर सप्लाई है। देखिए यहाँ पर ग्रीन कलर का एलईडी जल जाएगा। तो देखिए पावर सप्लाई हमारा चालू हो गया और देखिए तीनों बोर्डों के अंदर यहाँ पर रेड कलर की लाइट जल गई, यानी कि पावर आ चुकी है। और जब हम इस पर इस तरीके से हाथ लगाएंगे तो देखिए सारे के सारे स्पीकर में ऑडियो आ चुकी है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, ब्लूटूथ किट को चालू करेंगे। ये हमारा ब्लूटूथ किट चालू हो गया और यहाँ पर लगाएंगे हम कार्ड और यहाँ पर आप सुनेंगे इनका sound.
FM mode. Play by USB drive.
तो यहाँ पर हम सॉन्ग को नेक्स्ट कर देंगे क्योंकि ये हमारा नेक्स्ट से चालू है। और ये इसका साउंड है, देखिए ये देखिए सब में एकदम स्टूडियो साउंड आएगा। अब देखिए छह स्पीकर में जब साउंड चलता है तो उसका साउंड कैसा होता है, देखिए ये देखिए यहाँ पर मैं आपको सॉन्ग भी चेक करके दिखाता हूँ। देखिए अब यहाँ पर दोस्तों आप एयरफोन लगा के सुनिए कि यहाँ पर जो साउंड है इसका कितना बेस्ट साउंड आ रहा है। कम है साउंड लेकिन फिर भी बिल्कुल बेस्ट साउंड है एकदम। और हमारे छह के छह स्पीकर चलेंगे। मैं आपको एक बार छह के छह स्पीकर यहाँ पर चेक भी करा देता हूँ किस तरीके से इनका जो साउंड है वो आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए ये पहला स्पीकर हमारा, ये दूसरा स्पीकर, ये हमारा तीसरा स्पीकर, ये हमारा चौथा स्पीकर और ये वाला हमारा पांचवा स्पीकर। देखिए सारे स्पीकर वर्किंग है एकदम। तो दोस्तों मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।